Hello everyone, so a great day to start with our Relax and Rock strategy. I hope that you all are excited and are ready to start off with it. So basically आज हम बात करेंगे Purine Metabolism की, उसमें भी हम बायोसिंथेसिस देखेंगे, ठीक है। सो आपने Notes चाहिए हैं, आप किसी ग्रुप में नहीं है तो आप ज्वाइन हो सकते हैं। आखिरी में क्वेश्चन है, उसका आंसर comment बॉक्स में कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना और subscribe कर दीजिए ताकि मोटिवेशन बना रहे। तो अब शुरू करते हैं Purine Metabolism से। सो, जैसे आपको मैं हर चीज़ कहता हूँ, पहले समझे क्यों होता है, तो पहले देखते हैं क्यों। तो what is Purine Metabolism, उसको समझने के लिए पहले न्यूक्लियोटाइड जानते हैं। तो न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं? Basically nucleotide are nitrogenous base, pentose और फॉस्फेट का कंपाउंड है। सो, अब इसमें से हमें पेंटोज शुगर जो है हमें पता है, अगर राइबोज होगी तो आरएनए और अगर आपकी डीऑक्सी डी राइबोज होगी तो डीएनए। तो न्यूक्लियोटाइड बेसिकली कहाँ इंपॉर्टेंट है? आपके Nucleic Acid का कंपोनेंट है और कोएंजाइम का कंपोनेंट है और फिर मेटाबॉलिक रिएक्शंस रेगुलेट करता है। तो ये न्यूक्लियोटाइड की इंपॉर्टेंस है। सो, अब न्यूक्लियोटाइड में जो आपका Purine और Pyrimidine आते हैं, तो हम जो नाइट्रोजनस बेस Purine है उसको समझेंगे और उसको बनाना सीखेंगे। सो बेसिकली पहले Purine बनाने से पहले अब आपको कोई भी चीज़ बनानी है, अगेन मैंने आपसे कहा आप एक फैक्ट्री के ओनर है, ठीक है। आप मेरे पुराने Metabolism के वीडियो इसके बाद देखिएगा। सो बेसिकली आप अगेन एक फैक्ट्री ओनर है और आपको Purine बनाना है। तो अब आप क्या देखेंगे, पहले रिक्वायरमेंट्स क्या क्या है। तो जो आपका Purine का स्ट्रक्चर है, इसमें जो N1 है this is contributed by aspartate का अमीनो ग्रुप, ठीक है, C2 C8 formate, N3 N9 by glutamine, C4 C5 N7 by glycine and C6 by CO2, ठीक है। तो अब इसको कैसे याद रखना है उसके लिए एक आसान सा निमोनिक है। बेसिकली वन ए वन अस्पार्टेट, ठीक है, हम बोलते हैं ना ए वन क्वालिटी, तो that is aspartate, ठीक है। फिर सी टू सी एट जो है तो टू और टू का क्यूब that is eight, ये is by formate, ठीक है। और फिर थ्री और थ्री का square this is by glutamine, ठीक है। ग्लाइसिन, आपने ग्लाइसिन Metabolism में पढ़ा ही होगा, छोटा सा अमीनो एसिड है बेचारा, एक ही नाइट्रोजन है, दो कार्बन है उसमें, सारे आपने यहीं दे दिए, तो आप समझ रहे हैं कितना वो सेल्फ सेक्रीफाइस करता है वो। So this is glycine C four five N seven, बाकी सारे याद रखिए, इसको छोड़ दीजिए, ये अपने आप याद आ जाएगा। और सी सिक्स में सी ओ टू, तो फोटोसिंथेसिस रिएक्शन बचपन से रटते हैं, सी ओ टू ओ टू डाला, क्या करा, सनलाइट आई, तो उससे आप एक रिलेट कर सकते हैं कि सी सिक्स सी ओ टू, ठीक है। सो ये स्ट्रक्चर आपको याद हो गया। तो अब मैं आपसे कुछ नहीं करूंगा, अब मैं आपसे Purine रिंग जब बनवाऊंगा तो मैं बस आपसे यही स्ट्रक्चर बार बार पूछूंगा, तो आप ये चीज़ ध्यान रखिए और पूरा देखिए। सो बेसिकली अब हम पढ़ते हैं Purine Biosynthesis, ठीक है। तो सबसे पहले तो अगेन क्यों बनाना है, फैक्ट्री क्यों खोली आपने, फाइनेंशियली अच्छा होने के लिए। तो बनाया क्यों Purine बेसिस, क्योंकि आपको उसको डीएनए आरएनए फॉर्मेशन में डालना है। तो क्या डाइट से जो हम Purine लेते हैं वो डायरेक्टली यूटिलाइज नहीं कर सकते? नहीं, हम डाइटरी Purine को यूटिलाइज नहीं कर सकते, तो इसलिए हम उनको सिंथेसाइज करेंगे from their amphibolic intermediates. Now purine bases क्या ऐसे ही बन जाएंगे, मतलब आपको हो सकता है कि ऐसा Purine बेस मिल जाए, नहीं, ऐसा भी नहीं होता।
Purine थोड़ा सा ऐसे कह लो नखरे करता है, वो बेसिकली बोलेगा कि मैं न्यूक्लियोटाइड के फॉर्म में ही बनूंगा। न्यूक्लियोटाइड आपको बताया था ना, तो वो उसका पेरेंट है, तो वो पेरेंट के साथ ही चलेगा, अकेला नहीं चलेगा। तो Purine ऐसे भी नहीं बन सकता, ठीक है। अब बनाना सीखेंगे। तो अब साइट क्या हुई, सारे ऑर्गन्स सबसे ज्यादा लिवर में, ठीक है। और कहाँ पे पॉसिबल नहीं है, RBC, WBC and brain, it is not possible here. तो अब इधर पॉसिबल नहीं है तो इधर इन, ये लोग कैसे करेंगे, इनको भी बनाना तो है, तो इनको फिर Salvage Pathway करेंगे। तो जैसे इंस्टा पे चलता है ना सेवेज, तो salvage is actually savage, क्योंकि अगर आपका ब्रेन नहीं बनाएगा तो आप समझ लीजिए क्या होगा। तो Salvage Pathway ऐसे याद रखिए। अब ऑर्गेनली क्या है, साइटोप्लाज्म। तो अब आपको सारी बेसिक्स पता है। अब हम शुरू करते हैं Purine Biosynthesis से। सो देख के घबराना है तो पहले देख लो, घबरा लो, फिर उसको आसान बनाते हैं, ठीक है। नाम बड़े बड़े हैं, दर्शन सही में छोटे हैं, तो शुरू करते हैं। तो बेसिकली अब मैंने आपसे क्या कहा, सबसे पहले आपको क्या याद रखना है कि Purine आप ऐसे नहीं बना सकते, सिर्फ Purine न्यूक्लियोटाइड के फॉर्म में बनेगा। तो आपको याद रखना है एंड प्रोडक्ट जो होगा, this is your nucleotide, this is your nucleotide, AMP, ADP, ATP, ठीक है, एंड प्रोडक्ट याद है। और जो इनिशिएट करना है वो इनिशिएट आपको राइबोस फाइव फॉस्फेट पे करना होगा। देखिए अब आप वापस से समझिए कि राइबोस फाइव फॉस्फेट में क्या आ गया आपका, राइबोज आ गया और फॉस्फेट आ गया। न्यूक्लियोटाइड में क्या क्या चीजें चाहिए थी, राइबोज और फॉस्फेट, ठीक है। तो अब आपको ये चीज बनाना भी है और ये चीज इस पे जोड़ना भी है, ठीक है। तो आपके पास बेसिक स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क हो गया। अब आप इसको शुरू करिए और इससे पूरी साइकिल चला दीजिए। तो कैसे चलाना है, सबसे पहली जो साइकिल है उसमें हम क्या करेंगे, देखो मैंने आपसे हमेशा कहा था कोई भी Metabolism होगा तो सबसे पहले मोटिवेट करना पड़ेगा, खुद को भी मोटिवेट करो, Metabolism को भी। तो सबसे पहले आप इसमें कुछ मत करो, दो फॉस्फेट दे दो, ठीक है। तो दो फॉस्फेट कैसे दिए, फाइव फॉस्फोराइबोसिल, एक राइबोस के लिए और एक pyrophosphate for this phosphate. So इस इधर क्या हुआ, एटीपी गया और एएमपी आपको मिला। पीआरपीपी सिंथेटेज एंजाइम की एक्टिविटी हुई, क्योंकि ये पीआरपीपी है, इसको बना रहे हैं, तो ये आपकी रिएक्शन याद होगी। तो आपने बस यही याद रखना है, इसके बाद से कुछ भी नहीं याद रखना है। कैसे, अब देखिए, अब आपने क्या, मैंने आपसे वो क्या बोला, आपको Purine बनाना है तो आपको सारे कंपोनेंट्स लाने पड़ेंगे। तो अगर मैं ग्लूटामिन ला रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा, एन नाइन ला रहा हूँ। तो ये जो एन नाइन है आपका ग्लूटामिन ने दिया है, पहले एन नाइन ग्लूटामिन देगा वहां पे, फिर एन थ्री बाद में आएगा। तो ये जो यहाँ पे ग्लूटामिन आया और ग्लूटामिन ने अपना क्या दिया, अमाइड ग्रुप दिया, ठीक है। अमीनो ग्रुप अस्पार्टेट का देगा, अमाइड ग्रुप इसका देगा। सो ग्लूटामिन ने अपना अमाइड ग्रुप दिया कि ले तू Purine बनाना शुरू कर। सो बेसिकली पीआरपीपी तो था, ग्लूटामिल अमाइडो अमाइड ट्रांसफर हो रहा है, ट्रांसफरेज। सो इसने अपना अमाइड दिया। सो अब ऑब्वियस सी बात है, ये अब आपका क्या बन जाएगा, फाइव फॉस्फोराइबोसाइल कॉमन रहने दो, अब अमाइन हो गया, ठीक है, क्योंकि अब ग्लूटामिन आ चुका है। फिर अब ग्लूटामिन के बाद आएगा ग्लाइसिन। ग्लाइसिन क्या देके जाएगा, सी फोर फाइव और N seven. So glycine आया, तो ग्लाइसिन ने अब क्या करा, सेम आपको कंपाउंड याद रखना है, राइबोस फाइव फॉस्फेट आपका वैसे ही है, बस अमाइन की जगह क्या हो जाएगा, ग्लाइसिन अमाइड, ठीक है। तो ये आपको glycine amide ribose five phosphate बन गया। अब फॉर्मेट आएगा, फॉर्मेट क्या क्या दे रहा था याद करिए, टू और उसका क्यूब, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार आ रहा है फॉर्मेट, एक और बार और आएगा, ठीक है, क्योंकि आपको टू और एट चाहिए। तो अभी आपने एक बार याद रखा, फॉर्मेट आया, फॉर्मेट की एंजाइम क्या होगी, N ten formyl T H A formyl transferase, क्योंकि फॉर्मेट आपको मिल रहा है। तो अगेन अब इसी के आगे आप फॉर्माइल लगा दीजिए, तो सब में आपको बस आगे आगे कुछ लगाना है। तो फॉर्माइल ये हो गया। अब इसके बाद क्या होगा, ग्लूटामिन की बारी वापस आएगी, एन नाइन दे चुका था, एन थ्री बचा है, ठीक है, तो वो देने ग्लूटामिन वापस से आया। तो अब ग्लाइसिन अमाइड की जगह क्या हो जाएगा, ग्लाइसिनामिडीन। तो ये आपका जो कॉम्प्लेक्स नाम है वो सारे कवर हो गए, ठीक है। अभी बने रहिए, आपको अल्टीमेटली याद क्या रखना है वो भी बता दूंगा। तो अब ग्लाइसिनामिडीन हो गया, तो ग्लाइसिनामिडीन में क्या है, अब यहाँ पे आपका Purine बनना शुरू हो सकता है, क्योंकि अब आपके पास काफी कंपोनेंट्स आ चुके हैं। तो Purine ऐसा स्ट्रक्चर तो है नहीं, साइक्लिकल, मतलब लीनियर स्ट्रक्चर तो है नहीं, साइक्लिकल स्ट्रक्चर है, है ना। सो अब हमको उसको रिंग बनानी पड़ेगी। तो अब यहाँ पे आप इमिडाजोल रिंग क्लोज करेंगे और यही चीज अब आप इमिडाजोल बना बना के लिखेंगे। राइबोसिल फाइव फॉस्फेट कॉमन है, अब ये पूरा रिंग बन गया तो फाइव अमीनो इमिडाजोल हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे सी ओ टू भी देता है, क्या देता है, सी सिक्स, तो सी सिक्स देगा सी ओ टू। तो अब यहाँ पे यही कंपाउंड लिखो, एक कार्बोक्सिलेट और लगा दो, तो ये आपका नेक्स्ट रिएक्शन हो गई। और सी ओ टू यहाँ पे जो कार्बोक्सिलेशन होता है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि यूजुअली कार्बोक्सिलेशन को बायोटिन चाहिए रहता है, ये हम विटामिन्स में और देखेंगे, पर इस कार्बोक्सिलेशन को विटामिन नहीं चाहिए, मतलब बायोटिन नहीं चाहिए, ठीक है। सो अब ये आपका कार्बोक्सिलेट बन गया। अब यहाँ से बारी आएगी, बस आपका अस्पार्टेट बचा है, आपको बस ये याद रखना है क्या क्या बचा है। तो आप क्या सीक्वेंस याद रखेंगे, जी जी एफ जी, ठीक है। तो मतलब <laughs> कोई बेसिकली बॉयफ्रेंड है तो वो अपनी गर्लफ्रेंड को जी जी ही कहे जा रहा है, जी जी एफ जी, ठीक है। तो बहुत रिस्पेक्ट देता है। और यहाँ पे आखिरी में बस आपको सी ओ टू और अस्पार्टेट याद रखना है। सो बेसिकली अब अस्पार्टेट देखेंगे तो अस्पार्टेट इसमें कंडेंस हो जाएगा, ये पूरी रिंग बन जाएगी। तो अस्पार्टेट को आप कैसे लिखेंगे, सक्सिनाइल के फॉर्म में। तो आप यहाँ पे बस ये बनाइए, नाम लिखिए और इसी में ही जोड़ दीजिए four succinyl carboxamide ribosyl five phosphate constant है। अब ये इतना बन गया तो ये तो बहुत हैवी हो गया है, इसको फटाफट तोड़ दो। तो इसको तोड़ते हैं हम एडेनोसक्सिनेट लाइज से, लाइज मतलब तोड़ना, ठीक है। और इसको एडेनो हम पूरी वो पाथवे देख रहे हैं, सक्सिनेट लाइज, ठीक है। तो फिर आपका जो बना this is again a big compound, ठीक है, पर ये फ्यूमरेट यहाँ से निकल जाएगा। सो आपका ये जो सक्सिनाइल वाला पार्ट है ये आप निकाल दो, तो आपका बस ये बचा।
अब इसमें से आपको क्या करना है, अभी देखिए हमने क्या बोला था, फॉर्मेट एक ही बार आया है, फॉर्मेट दो बार आना चाहिए था, तो दूसरी बार जो फॉर्मेट है वो यहाँ आया है और फॉर्मेट अपना एक और कार्बन दे के गया है। सो यहाँ पे आपका ये फाइव फॉर्म अमीनो, अभी तक ये फाइव अमीनो था, एक और फॉर्मेट आया, उसने कार्बन दिया फाइव फॉर्म अमीनो, ठीक है। और फिर अब, अब सारे कंपोनेंट्स आ चुके हैं, all the carbon and nitrogen atoms are now contributed. अब बस आप क्या करो, साइक्लोहाइड्रे हाइड्रोलेज से रिंग क्लोज कर दो, बढ़िया से अच्छे से न्यूक्लियोटाइड बना दो, वाटर निकाल दो। सो अल्टीमेटली आपको जो मिला वो है आईएमपी। तो आईएमपी क्या है, parent purine nucleotide. This is the only parent purine nucleotide synthesized. अब यहाँ से उसको सारी जगह आप निकालोगे, तो आईएमपी से आप एएमपी बनाओगे और जीएमपी बनाओगे, क्योंकि प्यूरिन्स क्या होते हैं, ए जी, ठीक है, ये बहुत अच्छे से पता होगा आपको। तो अस-, अब जो आईएमपी है और जो एएमपी है इसमें बस एक अमीनो ग्रुप का फर्क है, ठीक है। तो वो अमीनो ग्रुप कहाँ से आएगा, अगर एएमपी है तो ए फॉर एएमपी अस्पार्टेट, ठीक है, और जी फॉर जीएमपी ग्लूटामिन। तो बस एक अमीनो ग्रुप चाहिए तो वो ले लो इनसे और बना दो एएमपी। फिर एएमपी को फर्दर काइनेज मतलब फॉस्फेट जोड़ के एडीपी और एटीपी, तो ये आपको बन गया। तो काफ़ी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन है, पूरी याद रखने की ज़रूरत नहीं है, पर आपको मैंने कॉन्सेप्ट बता दिया है। तो कुछ नहीं करना है, राइबोज लो, मोटिवेट करो, मोटिवेट करने के बाद जी जी एफ जी ग्लूटामिन जोड़ दो तो उसका नाम लगा दो अमाइन, फिर ग्लाइसिन तो ग्लाइसिन अमाइड, फिर फॉर्मेट फॉर्माइल ग्लाइसिन अमाइड, फिर ग्लूटामिन फॉर्माइल ग्लाइसिनामिडीन, ठीक है। फिर इसको और फर्दर रिंग को क्लोज कर दो, तो रिंग को क्लोज करके इमिडाजोल लगा दो, फिर सी ओ टू को लेके कार्बोक्सिलेट कर दो, फिर अस्पार्टेट से वापस से एक अस्पार्टेट को कंडेंस करके सक्सिनाइल बना दो, फिर लाइस, लाइसिस कर दो उसका, और फिर जो आपको मिलेगा वो बेसिकली आपका ये मिला कंपाउंड, और इसमें फिर एक और फॉर्मेट जोड़ के आप फॉर्मामिनो बना दो, फिर उसको फर्दर कंडेंस कर दो। तो कई बार आपको इतना नहीं लिखते आएगा या आपको याद नहीं रहता है इतना सारा, तो आप बेसिकली ये सिंप्लीफाइड वर्जन याद रख सकते हैं। आपको क्या याद रखना है, राइबोज फाइव फॉस्फेट, ये रिएक्शन याद रखिए आपने, ठीक है, मोटिवेट तो करना ही है। अब उसके बाद P R P P glutamyl amido transferase, सबसे पहली रिएक्शन याद रखिए, इसमें हम ग्लूटामिन जोड़ रहे हैं, ठीक है, तो फाइव फॉस्फोराइबोसाइलामीन तक याद रखिए। इसके बाद आप बस बेसिकली एक मल्टी स्टेप पाथवे बता सकते हैं। आप मल्टी स्टेप पाथवे में बताइए कि all the components of your purine will be gathered, okay, from the various sources as depicted. तो ये आपके सोर्सेज, सारे सोर्सेज मल्टी स्टेप रिएक्शन हुई, काफी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन है, नहीं भी याद रखेंगे चलेगा। Ultimately what you should know is IMP formation, then AMP formation, then ATP, GMP, GTP, aspartate and glycine. So इतना भी आप याद रखेंगे, this is sufficient, okay, sorry this is glutamine, I said here glycine, so this is glutamine, so this is also sufficient, but for the sake of completion and for having a read, so you should know this thing. तो आपको ये भी पाथवे समझ में आ गया और उसका सिंप्लीफाइड वर्जन भी समझ में आ गया।
तो अगेन आई होप कि अगर आपको इस चीज़ से मदद मिल रही हो तो प्लीज़ अपना सपोर्ट करें, because that keeps me going, और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि अभी यही टाइम है कि सबको हम बिना मेंटल स्ट्रेस दिए अच्छे से लर्निंग ईजी बना सकते हैं। So now time for assessment question. Answer कर दीजिए कमेंट्स में, what is the source of N nine in purine ring? Quite easy, 3 और उसका square by dash. Okay, so now again if you like the effort, share, subscribe and stay connected. Stay healthy, keep learning. Thank you.